हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे डिजिटल बोर्ड यानी इंटरैक्टिव बोर्ड जो प्रोजेक्टर के थ्रू चलता है वो किस तरीके से काम करता है, जैसा कि लेक्चर के काम में आता है, प्रेजेंटेशन के काम में आता है। इस बोर्ड की पूरी इन्फॉर्मेशन देखने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए और इसके लिए ज़रूरी है कि प्रोजेक्टर के साथ आपके साथ प्रोजेक्टर भी होना चाहिए और बोर्ड भी होना चाहिए, उसके बाद में ही हम इसका यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आगे देखते हैं किस तरीके से इसका यूज़ करना है। हेलो दोस्तों, welcome to InfoTech Hub. InfoTech Hub channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पे आपको कंप्यूटर और इंटरनेट से रिलेटेड चीज़ें और मोबाइल से रिलेटेड चीज़ें बताई जाती है और नई नई टेक्नोलॉजी की नई नई इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आ सके। Thank you very much. तो चलिए दोस्तों, आज हम इंटरैक्टिव बोर्ड के बारे में जानने जा रहे हैं, जो एक बेसिक वीडियो है। जो इंटरैक्टिव बोर्ड होता है, डिजिटल बोर्ड जो आपके जो है प्रोजेक्टर से कनेक्टेड होता है, और उस बोर्ड के कुछ फीचर्स को जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम देखें कि जब इंटरैक्टिव बोर्ड जब हम फीड कर देते हैं, ये तो अमेज़ॉन का एक पेज है जहाँ पे मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ और उसके बाद में जो है पूरा वीडियो बताएंगे किस तरीके से यूज़ करना है। यहाँ पे जो ये पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये है शॉर्टकट्स है। शॉर्टकट्स जो है यूज़ किए जा सकते हैं इस बोर्ड से। दोनों साइड में कुछ शॉर्टकट्स होते हैं, हर बोर्ड में अलग-अलग टाइप के शॉर्टकट वहाँ पे हमको मिल जाते हैं। अब हम देखेंगे कि इन शॉर्टकट का यूज़ किस तरीके से करना है वो पूरे वीडियो में। और अगर आपको भी, आपको अगर इंटरैक्टिव बोर्ड चाहिए यानी डिजिटल बोर्ड चाहिए तो उसके लिए आपको इस लिंक पे जाना होगा जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और ऑनलाइन उसे आप परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है हम बोर्ड के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले बोर्ड जब लगाते हैं तो उसे एक यूएसबी केबल लगती है। जो यूएसबी केबल जो है इस तरीके से आपको लगानी है इस बोर्ड में, जहाँ पे वो लाल लाइट आपको दिख रहा है, रेड कलर का लाइट स्टार्ट हो जाएगा, यानी आपका जो कंप्यूटर से वो अटैच हो चुका है। अब लैपटॉप में इसे, इसे यूएसबी पिन को लगाएंगे और प्रोजेक्टर की पिन लैपटॉप में लगा देंगे, जिससे दोनों का कम्युनिकेशन होगा। और इसकी मदद से जो है लैपटॉप की मदद से जो है आपका डिजिटल बोर्ड यानी इंटरैक्टिव बोर्ड और आपका प्रोजेक्टर, इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होकर आप जो है पूरा वर्क कर पाएंगे, पूरा लेक्चर दे पाएंगे। जैसा कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमने इसको अटैच किया प्रोजेक्टर से, प्रोजेक्टर की पिन इसके अंदर में लगा दी है और इस तरीके से ये जो है हम लगाकर इसका यूज़ करेंगे। और इसको यूज़ करने के लिए आपको करना ये होगा कि कुछ दो सॉफ्टवेयर इसके अंदर में लोड करने होंगे। वो दो सॉफ्टवेयर होते हैं, जो है इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर होता है, इंटरैक्टिव बोर्ड सॉफ्टवेयर होता है और एक टच सॉफ्टवेयर होता है, टच स्क्रीन सॉफ्टवेयर। दो सॉफ्टवेयर का यूज़ हमें करना है। और भी हम इस के बारे में और भी एक नेक्स्ट वीडियो बनाने वाले हैं जहाँ पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएंगी। ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे रहे हैं कि किस तरीके से हमें इस बोर्ड को एक्टिव करना है। एक्टिव करने के लिए जब हमने पहले लैपटॉप लगाया तो लैपटॉप लगाने के बाद में हमें टच जो ऑप्शन है टास्क बार पे उसे हमने क्लिक करना होगा, क्योंकि ये आईआर सेंसर पर डिपेंड होता है, पूरा इसके अंदर में लगे हुए होते हैं। और वो आईआर सेंसर्स को सबसे पहले आपको जो है एक्टिवेट करने के लिए आपको करना ये होगा कि उसे टच पैड का जो सॉफ्टवेयर है उसे ऑन करना होगा। और ऑन करने के बाद में माउस से जब हम ऑन कर देंगे तो उसके बाद में जो है आगे की प्रोसीजर है, वो प्रोसीजर किस तरीके से है, जैसे कि हमने यहाँ पे ऑन किया ऑन करने के बाद में अब हम नया अगर लैपटॉप या डेस्कटॉप लगाते हैं तो उसके लिए आपको ज़रूरी ये है कि आपको जो है कैलिब्रेट करना होगा, यानी चार पॉइंट आपको सिलेक्ट करने होंगे, चारों पॉइंट को हमें कैलिब्रेट करना होगा उस लैपटॉप या डेस्कटॉप से अगर फर्स्ट टाइम आप लगा रहे हैं तो। और ये लैपटॉप डेस्कटॉप जो है वन टाइम ही आपको कैलिब्रेट करना होगा, बार बार नहीं करना होगा। तो इस तरीके से हम इसे कैलिब्रेट कर चुके हैं। अब कैलिब्रेट होने के बाद में सॉफ्टवेयर जो है आपका रन हो चुका है। आप टच स्टार्ट कर देंगे और टच स्टार्ट करने के बाद में शॉर्टकट्स हमें यूज़ करने हैं तो सबसे पहले जो है टच ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और जो है चारों पॉइंट्स को जो है क्लिक करेंगे, जिसके थ्रू जो है आपका जो बोर्ड है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और बोर्ड के आजू बाजू जो आपको स्टार्ट में हमने देखा कि शॉर्टकट्स होते हैं वो शॉर्टकट भी आपके एक्टिव हो जाएंगे। या नया लैपटॉप हो या आपका नया डेस्कटॉप हो, उसके लिए आपको कैलिब्रेट करना ज़रूरी है। फिर जो है टास्क बार पर जाकर जो है लोकेट हमको ऑप्शन चालू करना है। उसके बाद में जो है नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आ रहा है उसके अंदर में हमने शॉर्टकट को जो स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पे जब हम वर्किंग कर रहे हैं तो इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर उसके अंदर में होता है, वो इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर को हमें ऑन करना है। इस तरीके से हम जो है कलर के अलग अलग कलर की जो ऑप्शंस वहाँ पे दिए गए पेंसिल्स के, वो लेकर अलग अलग पेंसिल्स को हम ले सकते हैं। और उसके अलावा जो है हम इसे रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। रिकॉर्ड करने के लिए आपको करना ये होगा कि आपको जो है जाना है रिकॉर्ड ऑप्शन पे और यहाँ पे जो है रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देनी है। स्टार्ट करने के बाद में जो है आपका जो रिकॉर्डिंग है स्टार्ट होगा। इस तरीके से हमने ऑन किया है। अगर हम यूट्यूब देखना चाहते हैं तो यूट्यूब भी हम यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। जो आपके लैपटॉप में वर्किंग हो, यानी अगर आपका ऑनलाइन लैपटॉप है तो ऑनलाइन भी हम लेक्चर दे सकते हैं। और यहाँ पे हमने अगर टच पैड हमने क्लिक कर दिया है तो आपको कैलिब्रेट डबल से करना होगा, लेकिन अगर हमने उसे क्लिक नहीं किया तो यहाँ पे हमने कीबोर्ड अगर सिलेक्ट किया तो कीबोर्ड का टच पैड हमने स्टार्ट किया। कीबोर्ड के शॉर्टकट पे क्लिक करने पे कीबोर्ड इस तरीके से आ जाता है और हम यहाँ पे कीबोर्ड के थ्रू टाइप कर सकते हैं। आपका जो पेंसिल होता है वो स्पेशली इंटरैक्टिव बोर्ड का एक अलग से पे, पेन होता है, जिस इस पेन के कुछ इंस्ट्रक्शन आपको याद रखनी है कि इसके ऊपर में कोई मार्कर वगैरह ना चलाए। और उसकी ख़ास बात यह है कि अगर इसके ऊपर डस्ट आती है तो एक जगह दो बार क्लिक हो सकता है, तो उसके लिए आपको जो है इस बोर्ड को साफ़ कर लेना है काले कपड़े से, कोई भी कपड़े से साफ़ कर सकते हैं और इस तरीके से हम सेलेक्ट कर सकते हैं ऑप्शन। इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस इसके अंदर दिए गए हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम अगर कुछ राउंड बनाना चाहते हैं, सर्कल बनाना चाहते हैं तो सर्कल वगैरह भी हम कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है। या रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के लिए आपको वहाँ पे एक आइकॉन दिखाई देगा रिकॉर्ड ऑप्शन का, उसे हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं कि हमने फोर स्लाइड जो बनाई है, चार स्लाइड भी हम बना सकते हैं। इसके अलावा जो है एक पेज के ऊपर में अनलिमिटेड राइटिंग वर्क हम कर सकते हैं, कितना भी राइटिंग वर्क हम उस पर कर सकते हैं, क्योंकि जो है इसके अंदर में होता ही है कि ये इंटरैक्टिव जो सॉफ्टवेयर है इसके थ्रू हम ये वर्किंग कर सकते हैं। यहाँ से हमने रिकॉर्डिंग स्टार्ट की, ये स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे स्लाइड किस तरीके से हमने एक्टिव किया है, ये रिकॉर्डिंग हमने स्टार्ट कर कर जो है उसे सेव कर दिया और सेव करने के बाद में हमने देखा कि किस तरीके से आपका रिकॉर्डिंग भी आ चुका है। अब इसी तरीके से और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसा कि इंटरैक्टिव बोर्ड का सॉफ्टवेयर पहले हमें लॉगिन करना होगा। अगर आपने पहले इंस्टॉल किया है तो आपको डायरेक्टली लॉगिन यहाँ पे ऑप्शन आएगा और उसे लॉगिन कर देंगे।
लॉगिन करने के बाद में फिर से अगर हमें कुछ वीडियो बनाना है तो यहाँ से हम पेंसिल, ब्रश या जो भी लेना है, यहाँ पे हमने पहले रिकॉर्डिंग ऑप्शन को स्टार्ट किया, यानी रेड कलर को स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पे हम जो है स्लाइड बना रहे हैं, नंबर वन नंबर की स्लाइड हम यहाँ पे जो हमें टाइप करना है, फिर हम ऊपर ऑप्शन पे क्लिक करना है जहाँ पे सेकंड स्लाइड आपकी स्टार्ट होंगी टच पैड के थ्रू, या फिर इस तरीके से हमने सेकंड स्लाइड को स्टार्ट किया। ये भी हमने स्टार्ट करने के बाद फिर थर्ड हम यहाँ पे ले सकते हैं। ऊपर देखिए नंबर्स आ रहे हैं, नंबर्स यानी वो जो नंबर्स है इसका मतलब स्लाइड आपकी वन बाय वन बन रही है। तो यहाँ पे एक साथ हम बहुत सारे स्लाइड्स को बना सकते हैं। अब ये सॉफ्टवेयर को हमें यहाँ से सेव करना है तो हमें इस तरीके से क्लिक करना होगा उस आइकॉन पे। आइकॉन पे क्लिक करने के बाद में जब हम डबल क्लिक करते हैं उस पेन से या फिर आपके ब्रश से, तो यहाँ पे आपको इस तरीके से ऑप्शन पूछेंगे कि आपको जो फाइल सेव करनी है वो कहाँ पे, तो हम डेस्टिनेशन दे देंगे, डेस्कटॉप पे हमें सेव करना है। डेस्कटॉप पे हमने सेव कर दिया इस फाइल को, और सेव करने के बाद में जो है आपकी जो फाइल है वो सेव हो चुकी है। अगर हमारे हाथ से गलती से कोई बटन दब जाता है तो वहाँ पे कैलिब्रेट का ऑप्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो बड़ा केयरफुली इसे यूज़ करें, क्योंकि हम जो है अगर ज़रा सी भी गलती करते हैं तो वो एक्टिव हो जाता है आइकॉन। अब यहाँ पे हमने ये आ, सेव कर चुके हैं। हम डेस्कटॉप पे जाकर या आपका लैपटॉप है उस पर जाकर हमने इस फाइल को सेव किया, और इस फाइल को सेव करने के बाद में इस तरीके से हम प्ले कर कर देख सकते हैं। जैसा कि हमने आ, उस फाइल पे डबल क्लिक किया तो आपकी जो फाइल है वो स्टार्ट हो चुकी है, और फाइव स्लाइड जो आपने बनाई थी, और इस फाइल को जो है जेपीजी फॉर्मेट में भी हम सेव कर सकते हैं। यहाँ पे हमने स्टार्ट करना है, ये जो हमने रिकॉर्डिंग किया है, डबल क्लिक कर कर या फिर उसके ऊपर में हम प्रेस करेंगे तो प्रेस करने से जिस तरह टच स्क्रीन का काम होता है उसी तरीके का वर्क इसके अंदर हो सकता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो और या इसमें कुछ कमी लगी हो तो हमें ज़रूर बताएं, और अगर फर्स्ट टाइम आप हमारा चैनल देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, क्योंकि इस चैनल पे हम InfoTech HUB चैनल पे आपको कंप्यूटर, मोबाइल और इंटरनेट से रिलेटेड चीज़ें बताते हैं। Thank you very much once again, thank you. Next video फिर से हम डालेंगे। Thank you.